Hello everyone, welcome to my channel. So today we are doing chapter 5, that is physical and chemical change of standard 7 NSO Olympiad. तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम कंटिन्यू वीडियो डालेंगे इसके ऊपर। और आपका एग्ज़ाम कब है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर कीजिए और इसी तरीके इसी तरीके से हमारे चैनल पे बने रहिए। तो चलिए वन बाय वन क्वेश्चन मैं आपको पढ़ूंगी, हिंदी में समझाऊंगी और इसे हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन में आपको बोला है Rishabh was performing an experiment with a blue colour solution. तो ऋषभ एक ब्लू कलर सॉल्यूशन लिया है उस, उसने और वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है और उस सॉल्यूशन का नाम यहाँ पे क्या दिया गया है, एक्स दिया गया है। ठीक है। In a beaker by mistake of a saving, in a beaker by mistake a shaving blade fell into the beaker. After half an hour he found that the colour of the solution in beaker change to green. तो यहाँ पे क्या हुआ है, बाय मिस्टेक उससे क्या हुआ है, सेविंग ब्लेड जो होता है जिसे शेविंग करते हैं वो फेल डाउन हो गया है कहाँ पे, बीकर में। कौन से बीकर में, जिसमें ब्लू कलर सॉल्यूशन रखा हुआ है। ओके, तो आधे घंटे के बाद जब उसे वो उस बीकर को देखता है तो वो बीकर का कलर जो है वो किस में चेंज हो चुका है, ग्रीन में चेंज हो चुका है। अब जाहिर सी बात है अब उसमें कलर चेंजेस हुए हैं, इट मीन्स उसमें केमिकल रिएक्शन हुए हैं, तो वाई में कन्वर्ट हो चुका है। तो यहाँ पे पूछ रहा है what could be the solution of X and Y respectively. X और वाई कौन सा सॉल्यूशन हो सकता है। तो बीकर एक्स जो है ब्लू कलर है एंड ब्लू कलर सॉल्यूशन जो है उसे हम कहेंगे कॉपर सल्फेट। ये कॉपर सल्फेट हो सकता है। और कॉपर सल्फेट में जब सेविंग ब्लेड गिरा तो थोड़ी देर के बाद उसका कलर जो है वो ग्रीन में कन्वर्ट हो गया बिकॉज ऑफ केमिकल रिएक्शन। तो यहाँ पे कॉपर सल्फेट में आयरन गिरने की वजह से, ठीक है, आयरन ब्लेड गिरने की वजह से उसमें जो केमिकल रिएक्शन हुए उसके वजह से आयरन सल्फेट में कन्वर्ट होने की वजह से वो ग्रीन कलर में, वो जो बीकर में जो सॉल्यूशन है उसका कलर ग्रीन हो गया। ओके, तो इसका सही ऑप्शन होगा। और जो ब्लेड है उसमें ब्राउन डिकम्पोजिशन हो गया, जिसे आप बोलोगे उसका ऑक्सीडेशन हो गया। ओके, अब यहाँ पे इसका सही आंसर होगा option number A will be the correct answer, क्योंकि एक्स जो होगा वो कॉपर सल्फेट है एंड वाई जो हुआ, जो केमिकल रिएक्शन से क्रिएट हुआ वो होगा आयरन सल्फेट। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू में बोला है which of the following statement is correct about the given changes. तो यहाँ पे चेंजेस दिए गए हैं और आपको उससे रिलेटेड आपको बताना है विच इज ट्रू। ओके, अब यहाँ पे नंबर वन में बोला है beating aluminium to make aluminium foil. तो यहाँ पे, यहाँ पे देखिए एल्यूमिनियम फॉइल क्रिएट करने के लिए बीटिंग ऑफ एल्यूमिनियम यहाँ पे बताया गया है। तो इसमें कोई केमिकल रिएक्शन नहीं होता, so it is a physical change. Okay, cutting a log of wood into pieces, इसमें क्या किया है, लकड़ियों के लॉग को पीसेस में कट किया गया है, तो ये भी Physical change है। Heating an iron nail till red hot, till red hot तक इसे क्या किया गया है, गर्म किया गया है। तो इसमें कोई चेंजेस हुए नहीं, ये सिर्फ फिजिकली चेंजेस हुए, इसमें कोई केमिकल रिएक्शन हुआ नहीं हुआ। Crystallization of a pure copper sulphate crystal form an impure sample, तो इसमें कोई केमिकल चेंजेस हुए नहीं हुए। तो दिस ऑल आर क्या है, ऑल आर Physical changes. तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, option number C will be the correct answer. Okay, चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या बोला है, Vishakha took few wire pieces made up of different metal. Vishakha ने क्या किया है, कुछ वायर के पीसेस लिए हैं जो अलग-अलग मेटल से बने हुए हैं। अब उसने क्या किया है, एक ब्लू सॉल्यूशन जो कॉपर सल्फेट का है उसमें उसने उस अलग-अलग बीकर में वन टू थ्री बीकर में उसने क्या किया है, उस सॉल्यूशन में वो मेटल सब डाल दिए हैं। पहले में मेटल क्या है, आयरन है, दूसरे में क्या है, सिल्वर है, तीसरे में क्या है, गोल्ड है। अब यहाँ पे अब आपको ये बताना है उसके चेंजेस कलर में क्या चेंजेस होंगे। तो हमने पहले ही पढ़ा था, जब आयरन, आयरन ब्लेड जब कॉपर सल्फेट पे गिरा था तो उसका कलर चेंज होके क्या हो गया था, ग्रीन हो गया था। तो यहाँ पे ग्रीन होगा, तो ग्रीन यहाँ पे भी है एंड ग्रीन यहाँ पे भी है। ओके, ठीक है। अब सिल्वर एंड गोल्ड, तो मैं आपको बता दूँ iron, uh, sorry silver and gold जो है वो री-, लेस रिएक्टिव है, लेस रिएक्टिव है कॉपर से, ठीक है। तो इसीलिए उसमें कोई कलर के चेंजेस नहीं होंगे, they will remain blue and blue, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा सही ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर सी वाला जो है वो सही ऑप्शन होगा, क्योंकि सिल्वर का भी कलर चेंजेस नहीं होगा, ये ब्लू कलर ही रहेगा, एंड गोल्ड का भी कलर चेंजेस नहीं होगा, ये ब्लू कलर का ही रहेगा सॉल्यूशन। तो ऑप्शन सी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा।
चलिए क्वेश्चन नंबर 4 कर लेते हैं। Select the incorrect statement. Incorrect statement को आपको सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पे बोला है hydrogen gas turn the lime water milky. तो हाइड्रोजन गैस लाइम वाटर को मिल्की नहीं बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होता है वो लाइम वाटर को मिल्की बनाता है। तो ये एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Okay, both rust formation and ice formation are chemical changes. नहीं, रस्ट फॉर्मेशन chemical changes है, वेयर आइस फॉर्मेशन जो है वो एक Physical change है, पानी का बर्फ में बदलना, तो ये रॉन्ग है। Both melting of a butter and a melting of a wax are a physical change. जाहिर सी बात है Physical change है, इसमें कोई chemical रिएक्शन नहीं होता। Mixing of a milk and a curd produce a chemical change, right, curd produces with a chemical change. तो यहाँ पे आपका जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट है वो है 1 एंड 2 और इसका सही ऑप्शन होगा option C. Let's do the question number 5। तो क्वेश्चन नंबर 5 में आपको बोला है study the given figure carefully. तो यहाँ पे आपको क्या दिखाया है, एक आयरन वायर है जिसे बेंड करके इस 1 का फॉर्मेशन किया है। कीप्ट इन मॉइस्ट, उसे मॉइस्ट एटमॉस्फेयर में रखा है कुछ दिन, और फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें कुछ कुछ डॉट डॉट जैसे दिखाए जा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे डॉट डॉट जैसे दिखाए जा रहे हैं। तो ये अब उसे 2 दिया है यहाँ पे नाम। What type of changes occurred in the wire, wire में किस टाइप के चेंजेस ऑकर हुए हैं ये पूछा है। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नंबर ए में बोला है 1 is a chemical change while 2 is a physical change. 1 chemical change है while 2 is a physical change, तो नहीं, बेंट, बेंट किया गया है आयरन वायर को तो वो एक Physical change है, उसमें कोई chemical रिएक्शन नहीं हुए हैं। लेकिन उसे मॉइस्चर में रख के कुछ दिनों के, कुछ दिनों के लिए उसे मॉइस्चर में रखने की वजह से उसमें chemical change हुए हैं, जिसके वजह से उसमें रस्ट लगा है, तो वो हमारा chemical change है। तो नंबर बी में बोला है 1 is a chemical change while 2 is a, sorry, 1 is a physical change while 2 is a chemical change. तो ये सही है। 1 में फिजिकली चेंज किया गया था उसे बेंड करके, और 2 में chemical चेंजेस हुए थे वो मॉइस्चर में रह के, तो उसके वजह से उसमें रस्ट लग गए थे। तो यहाँ पे सही ऑप्शन होगा option number B. Let's do the question number 6। Question number 6 में आपको दिया है Kunal has classified a few process as shown in the given table. Serial number आपको 1 2 3, 1 2 3 4 दिया गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे प्रोसेस में दिया है sublimation of a naphthalene ball is a chemical change.
आपने नेप्थलीन बॉल अपने घर में देखा है क्या? नेप्थलीन बॉल जो है वो मतलब ज़्यादातर ऐसे अलमीरा में रखा जाता है और वो बॉल के वजह से आपके कपड़ों में गंदी बदबू नहीं आती है और आपके अलमीरा का जो वातावरण है वो भी फ्रेश रहता है। तो नेप्थलीन बॉल जो है वो एक Physical change है, ठीक है, जो सॉलिड है जो धीरे-धीरे गैस में कन्वर्ट होता है और हर जगह फैलता है। So it is a chemical change, sorry, so it is a physical change. तो ये Physical change होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है। Heating of a sodium and chlorine gas, अगर आप सोडियम और क्लोराइन, क्लोराइन गैस को हीट करोगे तो वो उसमें केमिकल चेंजेस होंगे, केमिकल चेंजेस होंगे तो ये एक Physical change नहीं है, ये एक chemical change है। Okay, mixing of a sodium hydroxide and a copper sulphate solution, तो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन और आप जब सोडियम हाइड्रोक्साइड को मिक्सअप करेंगे तो उसमें भी एक केमिकल रिएक्शन होगा, तो it is a chemical reaction. Okay, expansion of a bimetallic strip, तो ये सही है, सॉरी ये सही है। Expansion of a bimetallic strip, तो बायमेटेलिक स्ट्रिप का एक्सपेंशन करना इज अ Physical change, इसमें कोई चेंजेस नहीं हो रहे तो उसे हम क्या बोलेंगे, Physical change. ओके, अब यहाँ पे हमने ये तो बता लिया, अब हमें आगे देखना है क्या क्वेश्चन पूछ रहा है। The process which are classified incorrectly, कौन कौन सा इनकरेक्टली क्लासिफाइड किया गया है, तो वन टू एंड फोर जो है उसे आ, गलत क्लासीफाई किया गया है, तो यहाँ पे आपका सही ऑप्शन होगा option number C. Okay, let's do the question number seven. Question number seven में क्या दिया है, the ash which is collected after burning of a magnesium ribbon ribbon is dissolved in water to give a solution X. What is the nature of solution X when it is tested with indicator? तो क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको बोला गया है ash of a burning magnesium ribbon, magnesium ribbon का बर्निंग के बाद जो ऐश है उसे वाटर में डिसॉल्व किया गया है, तो वो सॉल्यूशन क्या फॉर्म होगा, और उस सॉल्यूशन का यहाँ पे नाम दिया गया है X. What is the nature of a solution X? Nature क्या है सॉल्यूशन एक्स का, ठीक है, which is tested in the indicator. ठीक है, सबसे पहले देखते हैं मैग्नीशियम। मैग्नीशियम को जब ऐश मतलब जब जलाया गया है, इट मीन्स उसमें ऑक्सीजन का इन्वॉल्वमेंट हुआ है, तो मैग्नीशियम प्लस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या क्रिएट करेगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड।
अब मैग्नीशियम ऑक्साइड, यहाँ का एक्स जो है वो क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है। अब मैग्नीशियम ऑक्साइड के साथ मैग्नीशियम ऑक्साइड को लेके उसको वाटर में मिक्सअप कर दिया है, दैट इज द हाइड्रोजन। तो magnesium plus hydrogen is the magnesium hydroxide, ठीक है। अब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड अगर आप देखोगे तो ये एक बेसिक सॉल्यूशन है नेचर में, ठीक है। अब यहाँ पे जो ऑप्शन है हम उसे पढ़ लेते हैं। ऑप्शन ए में बोला है it turn blue litmus red and phenolphthalein pink, hence it is acidic in solution. No, it is basic in solution, तो ये गलत है। ओके, नंबर बी में बोला है it turn red litmus blue and phenolphthalein pink, hence it is basic solution, तो ये एक राइट आंसर है। ओके, नंबर सी देखिए, it turn blue litmus red and gives no colour with phenolphthalein, hence it is acidic solution. तो अब डी में तो न्यूट्रल ही बोल दिया गया है, तो ये सब गलत है। इसका सही ऑप्शन जो होगा वो होगा option number B. Let's do question number 8. While performing an activity in a lab, while performing an activity in a lab, Roshil dissolved sugar in water and observed the change. पहला चेंज को उसने चेंज 1 बोला है। His friend Shobit took, Shobit ने क्या किया है, took a little, uh, a little sugar in a spatula. Spatula means उसने एक, uh, आप समझ लीजिए कि एक स्पून में स्पैचुला जिससे चीज़ों को हिलाया जाता है, स्पैचुला लिया है एंड डायरेक्टली हीटेड, उसने हीट कर दिया है it is, uh, it on a Bunsen burner flame, तो उसमें चेंज 2 हुआ है। Which of the following is in correctly regarding change 1 and change 2? Change 1 and change 2 के लिए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Change 1 is a physical change, right है। चेंज 1 मतलब is a physical change and it is reversible, right. And, uh, 2 में बोला है a new substance is formed during change 2. Change 2 में एक न्यू सब्सटेंस फॉर्म हुआ, ये भी करेक्ट है। अब चेंज थ्री, 3 में बोला है चेंज 1 एंड 2 बोथ आर रिवर्सिबल, तो नहीं, चेंज 1 रिवर्सिबल है वेयर चेंज 2 इरिवर्सिबल है। पानी को चीनी में मिक्सअप कर देना, चीनी पानी बन गया, राइट। लेकिन चीनी को हीट कर देना मतलब डायरेक्ट हीट करना, तो उसमें क्या हुआ है, अब उसमें कार्बन मिक्सअप हुआ है, स्टीम क्रिएट हुआ है, तो ये इरिवर्सिबल है, ये केमिकल चेंजेस हो चुके हैं। अब शुगर जो पहले था वो अब बदल चुका है, ठीक है, तो अब ये रिवर्सिबल नहीं हो सकता। तो नंबर 3 जो है ये आपका रॉन्ग है। ओके, Change number 4 में भी दिया है change 1 is reversible while change 2 is irreversible. तो ये सही है। कौन कौन सा सही है? 1 सही है, 2 सही है एंड आपका 4 सही है। तो इस हिसाब से आपका ऑप्शन सी सही है। Okay, let's do the question number 9। Question number 9 में आपको दिया गया है study the given setup to pass gas Z through, uh, lime water. Okay, आपको गैस जेड बताना है थ्रू लाइम वाटर जो पास ऑन किए जा रहे हैं। तो यहाँ पे x प्लस वाई है, यहाँ पे लाइम वाटर है, यहाँ पे z है। तो x एंड y क्या होंगे जो लाइम वाटर पे, चलिए तो हम इससे पहले फिल इन द ब्लैंक्स पढ़ लेते हैं, तब हमें ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। X is dash and Y is dash when Z is pass through the lime water. Z को जब लाइम वाटर से पास थ्रू किया जा रहा है यहाँ पे, it form which makes lime water milky, जो लाइम वाटर को मिल्की बना रहा है। तो हमने पहले पढ़ा था कार्बन डाइऑक्साइड एक ऐसी चीज़ है जो लाइम वाटर को क्या बना देती है, मिल्की बना देती है। ठीक है, तो चलिए अब हम इससे ही पता करते हैं कि हमारा यहाँ पे एक्स एंड वाई क्या है। ठीक है, एक्स और वाई का फॉर्मेशन मतलब मिक्सअप और फॉर्मेशन की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट हो रहा है जो लाइम वाटर को मिल्की बना रहा है। तो यहाँ पे हाइड्रोक्लोरिक एसिड और जिंक कार्बोनेट को अगर आप मिक्सअप करते हैं, ऑप्शन नंबर ए देख लीजिए, तो ये कार्बोनेट, इसका रिएक्शन जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट नहीं करेगा, whereas vinegar and sodium carbonate भी नहीं। तो अब यहाँ पे acetic acid and baking soda है। Baking soda and acetic acid को जब आप, सॉरी, जब आप, जब आप मिक्सअप करेंगे, जब आप मिक्सअप करेंगे तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड क्रिएट होंगे। कार्बन डाइऑक्साइड जब क्रिएट होगा तो वो लाइम वाटर को क्या बनाएगा, मिल्की बनाएगा। तो यहाँ पे acetic acid, baking soda and carbon dioxide होगा इसका सही आंसर, जो कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे आपके लाइम वाटर को मिल्की बनाएंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। Hope so you get it my point. Now question number 10 देख लेते हैं। Match the given chemical reaction with the product listed in the box and select the correct option from the given code. तो यहाँ पे जो गिवन कोड्स हैं आपको दिए गए, आपको क्या करना है, उसका जो केमिकल रिएक्शंस है वो आपको यहाँ पे बताने हैं, प्रोडक्ट लिस्टेड किए गए हैं। चलिए करते हैं। नंबर पी में दिया है mixing magnesium oxide with water. So mixing magnesium oxide with water, Will create magnesium hydroxide, which is number 2, this P. Okay, this will be number P. Okay, Q में बोला है brown deposit of a iron nail kept in copper sulphate. तो कॉपर सल्फेट में जो आयरन नेल आप डालोगे तो वो आयरन सल्फेट क्रिएट करेंगे, दैट इज। नेक्स्ट पेज भी देख लेते हैं इसका। नेक्स्ट पेज में हमें क्या दिया गया है, कहीं हमसे गलती ना हो जाए इस चीज़ को करने में। ओके, अच्छा, हमें वही चीज़ निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है brown deposit of iron nail kept in iron sulphate solution, तो वो होगा सीओ, सीओ, ये होगा क्यू, ठीक है। अब बोला है carbon dioxide is pass through lime water, calcium carbonate, which is number 8, ये होगा आर। अब नेक्स्ट देख लेते हैं। अब यहाँ पे दिया है ऑब्जर्वेशन, सॉरी, अब
तुम प्रेम हो, तुम प्रीत हो।
अब यहाँ पे दिया है absorption of ultraviolet radiation by ozone, तो उसे आप क्या केमिकल रिएक्शन कंपाउंड देंगे, चलिए देखते हैं। उसे हम देंगे O two, this one S, okay. तो क्या आएगा यहाँ पे सिस्टमैटिक आपका क्या आएगा, 2 4 8 6। तो इसका सही ऑप्शन है 2 4 8 6, that is option number D will be the correct answer. Okay, hope so आपको ये क्वेश्चन नंबर 1 टू 10 अच्छे से समझ में आया हो। अगर आपको पसंद आया है तो नाइस explanation ज़रूर लिखें, और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि nso ख़त्म होते ही साथ हम आपके सिलेबस को भी कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए स्टे ट्यून एंड बाय।